परिवार। एक बार एक व्यक्ति अपने बेटे के साथ पतंग उत्सव में गया। वहाँ लोग रंग बिरंगी पतंगे उड़ा रहे थे। आसमान में उड़ते रंग बिरंगी पतंगों को देखकर बेटा का भी मन हो उठा। उसने अपने पिता से कहा, पापा, मैं भी पतंग उड़ाना चाहता हूँ, कृपया मेरे लिए एक पतंग खरीद दें। बेटे के कहने पर पिता पास के ही पतंग के दुकान में गया। वहाँ से उन्होंने अपने बेटे के लिए खरीद कर एक सुंदर की पतंग और डोरी लाई। पतंग पाकर वह खुशी से झूम उठा। कुछ देर बाद वह भी डोर थामे पतंग उड़ा रहा। उसकी पतंग ऊँचे आकाश में उड़ रही थी, लेकिन वह खुश नहीं था। वह चाहता था कि उस पतंग की और ऊँची उड़ान हो। वह पिता से बोला, पापा, ऐसा लग रहा है कि डोर की वजह से पतंग ऊँची नहीं उड़ पा रही है, क्यों ना इसकी डोर काट दी जाए। इससे पतंग आज़ादी से और भी ऊँची उड़ान भर पाएगा। कृपया आप इसकी डोर काट दें। बेटे की बात मानकर पिता ने पतंग की डोरी काट दी। डोर के कटते ही पतंग ऊपर जाने लगी। यह देख बेटा बहुत खुश हुआ, लेकिन कुछ देर बाद पतंग ऊपर जाने के बजाय नीचे आने लगी और यह देख बेटा हैरत में पड़ गया। वह पतंग जिसकी डोर काटी थी और ऊँची उड़ान भरती थी, लेकिन वह तो नीचे गिर गया। उसने पिता से पूछा, पापा, ये क्या हुआ? पतंग आसमान में और ऊंचाई पर जाने के बजाय क्यों गिरा? पिता बोला, बेटा, ऐसे लग रहा था कि डोर पतंग को उड़ने से रोक रहा है, जबकि वास्तव में ऐसा नहीं था। डोर तो पतंग की सहयोगी था। हवा की गति के अनुसार डोर खींचकर या टूटे हुए पतंग को ऊँची उड़ान में उड़ा रहे थे, लेकिन जब डोरी का सहारा कट गया तो काइट को मदद मिलनी बंद हो गई और वह नीचे गिर गया। ऐसा जीवन में भी होता है। जीवन की झलकियों पर पहुंचकर हमें लगता है कि परिवार, रिश्ते और दोस्त हमें बाँध रहे हैं और सफलता के शिखर पर पहुँचने से रोक रहे हैं, लेकिन हम भूल जाते हैं कि हम ऊंचाइयों पर जाने वाले दरवाजे पर हैं। उनके नैतिक बल के बिना सफलता की उड़ान कठिन है। बेटे को अपनी गलती समझ आ गई।
कई बार हमें लगता है कि हम अपने जीवन में शुरुआती प्रगति कर लेंगे या जीवन के नए दबदबे को पा लेंगे यदि हम अपने घर और परिवार के बंधनों से मुक्त हो जाएँगे। लेकिन हम भूल जाते हैं कि हमारा परिवार और रिश्तेदार हमें दुनिया में और जीवन में आगे बढ़ने में मदद करते हैं। बुरे समय में परिवार और दोस्त हमारा सहयोग बनते हैं और हमें प्रेरित करते हैं। वे हमें बंधनों में नहीं जोड़ते, बल्कि सहयोग देते हैं। इसलिए उन्हें कभी भी खुद से दूर मत करो।